Uh. Yeah. Uh.
नमस्कार दोस्तों, आज का जो हमारा एक्सेल का लर्निंग वीडियो है उसमें हम सीखेंगे कि हम कैसे जो ये शॉर्टकट्स है, यानी कि आप जो यहाँ पे menu bar देख रहे हो उसके सेट शॉर्टकट को हम कैसे यूज़ करके हमारा टाइम सेव कर सकते हो और इसको हम कैसे डिफरेंट डिफरेंट तरीके से यूज़ कर सकते हैं। जैसे अगर आप यहाँ पे अकाउंटेंट हो तो आपको डॉलर साइन चाहिए या रूपी साइन चाहिए मनी के आगे, राउंड फिगर चाहिए, इसके सबके शॉर्टकट आपको वहीं पे मिल जाएंगे। तो बहुत ही यहाँ पे इजी हो जाएगा आपके लिए। अगर आप स्टूडेंट हो तो अगर आपको रैप टैक्स करना है, अलाइन करना है और चार्ट क्रिएट करना है या तो फिर कुछ कमेंट डालना है, वो भी इजीली यहाँ से हो जाता है। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो पसंद आता है तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। तो यहाँ पे पहले स्टार्ट करते हैं फर्स्ट से। ये जो menu bar है इसमें फर्स्ट ये वाला कौन सा है, अंडू, यानी अगर किसी गलती से आपने यहाँ पे कोई डिलीट कर दिया या तो आपने गलत कोई कमांड कर दिया है तो इसको आपको वापस करने के लिए आप यहाँ पे अंडू कर सकते हो। रीडू क्या होता है कि अगर मैंने यहाँ पे एक लिखा हुआ है और उसको मुझे यहाँ पे बार-बार कहीं पे करना है तो आप यहाँ पे कर सकते हो रीडू, यानी कि वो क्या करेगा अपना नेक्स्ट कॉलम में जैसे ही मैं जाता हूँ वहाँ पे ये रीडू अपने आप करता रहेगा, यानी मुझे यहाँ पे बार-बार कॉपी पेस्ट नहीं करना पड़ेगा। इसका शॉर्टकट भी एक रहता है, आप अगर कंट्रोल डी करते हो तो भी वहाँ पे इजीली आपको मिल जाता है। फिर आता है प्रिंट का है, और ये जो है यहाँ पे पेंट फॉर्मेट है। ये पॉइंट पेंट फॉर्मेट क्या रहता है दोस्तों कि जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे यहाँ पे एक ऐसा सर्कल बन जाता है, यानी कि जो भी यहाँ पे आपको पेस्ट करना है, यानी कि पेस्ट वैल्यू होता है, पेस्ट फॉर्मेट होता है। वैल्यू यानी कि क्या है, आपको खाली नंबर्स लेना है या तो इसके सेल के अंदर जो कॉपी किया है उसका जो भी वहाँ पे वैल्यू है वो यहाँ पे आएगा, या तो फिर आपको खाली फॉर्मेट लेना है तो भी ले सकते हो। दूसरी चीज़ है स्प्लिट कॉलम, उसको हम देखते हैं। तो मैं इसको क्या करूँगा, यहाँ पे मैंने क्लिक किया है, इसको मैं क्लिक करूँगा तो ये सिलेक्ट होने के बाद में मैं यहाँ पे स्प्लिट कॉलम करूँगा तो ये मुझे पूछ रहा है क्या ऑटोमेटिक कर दे, तो यहाँ पे जैसे ऑटोमेटिक क्लिक करूँगा वो अपने आप यहाँ पे ऑटोमेटिक ले लेगा तीन कॉलम में। अगर आपको ऑटोमेटिक नहीं करना है तो वहाँ पे ऑप्शन भी दिया जाता है कॉमा करके, जैसे यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कौन-कौन से ऑप्शन रहते हैं। तो यहाँ पे जैसे स्प्लिट करोगे आप यहाँ पे ड्रैग करके देख सकोगे कि कौन से आपका जो यहाँ पे कॉमा, सेमी कॉलन, पीरियड, स्पेस किस हिसाब से चाहिए। अगर कस्टम करना है तो अभी आप यहाँ से कस्टम कर सकते हो। फिर यहाँ पे नेक्स्ट आता है ये आपका परसेंटेज, ये आपका जूम व्यू है। यहाँ पे आप जो देख रहे हो हंड्रेड है, अगर यहाँ पे आप उसको कम कर दोगे तो आपको यहाँ पे ऐसे जूम कम हो जाएगा, तो आप हंड्रेड करोगे तो बैक टू नॉर्मल हो जाएगा।
फिर आता है यहाँ पे डॉलर साइन। तो यानी कि जो भी यहाँ पे नंबर्स आप लिख रहे हो कोई भी, जैसे यहाँ पे 525 है, 5.25 है, तो इसको हमें यहाँ पे डॉलर साइन चाहिए तो हम इसको सिलेक्ट करके यहाँ पे डॉलर करेंगे तो अपने आप यहाँ पे डॉलर आ जाएगा। फिर आता है परसेंटेज। मुझे अगर यहाँ पे इसका परसेंटेज चाहिए तो मैं इस पर जैसे क्लिक करूँगा वो परसेंटेज साइनेज के साथ आएगा। अगर मैं यहाँ पे नॉर्मल नंबर पे भी करता हूँ तो आप देखोगे उसका परसेंटेज नंबर आ जाएगा। अब हम यहाँ पे क्या है, ये डेसिमल जो है यहाँ पे टू डिजिट है और यहाँ पे भी टू डिजिट है। पर अगर आपको यहाँ पे इंक्रीज़ और डिक्रीज़ करना है, जैसे यहाँ पे मुझे चाहिए राउंड फिगर तो मैं इसको डिक्रीज़ कर दूँगा। अगर मुझे यहाँ पे ज़्यादा डिटेल में चाहिए, यानी कुछ लोग जो करेंसी में ट्रेड करते हैं उनका डेसिमल बहुत ज़रूरी होता है, तो उसकी वजह से यहाँ पे ये लोग ये रखते हैं, नहीं तो हम क्या इसको दो डिजिट भी रख सकते हैं। फिर आता है यहाँ पे वन टू थ्री। इसमें काफ़ी सारे यहाँ पे आपको फॉर्मेट मिल जाएंगे, जो होता है नंबर्स होता है, प्लेन टेक्स्ट। प्लेन टेक्स्ट आपको कब यूज़ करना होता है, जब आपको कोई फार्मूला लेना है पर आपको वहाँ पे नंबर पे कोई भी जो फार्मूला ऑलरेडी है उसको नहीं लेना है, तो उसको आप नंबर यहाँ पे प्लेन टेक्स्ट कर सकते हो। कभी क्या होता है कि हम कोई भी डेट लिखते हैं तो अगर जैसे यहाँ पे मैं ऐसे कोई भी डेट लिखता हूँ तो पहले तो ये क्या करेगा, यहाँ ये वाला है, उसके बाद में अगर आपको प्लेन टेक्स्ट चाहिए तो कई जगह क्या होता है ऑटोमेटिक ले लेता है, तो आपको अगर ऑटोमेटिक नहीं चाहिए तो ये वाला जो है सिलेक्ट करके आपको यहाँ पे प्लेन टेक्स्ट कर देना है। तो आपका क्या होगा, कभी भी कोई भी चेंज होगा तो आप ना वहाँ पे ऑटोमेटिकली डेट चेंज नहीं होगा, वो एक आपका फ़ायदेमंद रहता है। फिर यहाँ पे है नंबर है, परसेंटेज है। नंबर और परसेंटेज हमने देख लिया यहाँ पे। साइंटिफिक का इतना डिटेल में आइडिया नहीं, पर कोई भी नंबर जो रहता है उसको अगर आपको साइंटिफिक यहाँ पे करना है तो भी यहाँ से क्लिक कर सकते हो। अगर आप वो यूज़ कर सक करते हो तो यूज़ करो, नहीं तो आप उसको अंडू कर देना। फिर यहाँ पे आता है अकाउंटिंग। अकाउंटिंग में क्या रहता है कि आपने कई बार देखा उसको ब्रैकेट में लेते हैं या तो फिर डॉलर फिगर में लेते हैं। तो यहाँ पे इसको मैं कर देता हूँ एक माइनस टू हंड्रेड। तो यहाँ पे एक हमें अकाउंट का फिगर के हिसाब से यहाँ पे मैं सिलेक्ट करके ये कर दिया मैंने अकाउंट का, तो आपको दिखेगा जो भी माइनस होगा उसको ब्रैकेट में करके आ जाएगा। फिर हमारा जो नीचे है राउंड फिगर, यानी कि यहाँ पे अगर मैं कुछ भी जैसे कि वन हंड्रेड पॉइंट सिक्सटी करता हूँ तो ये जो वन हंड्रेड एंड सिक्सटी है मुझे उसका राउंड फिगर चाहिए तो मैं यहाँ पे करूँगा तो वो राउंड फिगर करके यहाँ पे आ जाता है। उसके लिए यहाँ पे एक राउंड फिगर है। डेट टाइम और डेट टाइम के साथ है। फिर ड्यूरेशन, ये एक अच्छा चीज़ है ड्यूरेशन, यानी कि अगर मैं यहाँ पे दो दिन का ड्यूरेशन मुझे यहाँ पे लेना है तो मैं इसको टू करके यहाँ पे जैसे ही ड्यूरेशन पे क्लिक करूँगा ये आ जाएगा फोर्टी एट आवर्स। ये एक चीज़ अच्छी है, अगर किसी को काउंट करना है आवर्स में तो आप डेज़ के हिसाब से आप यहाँ से काउंट कर सकते हो। फिर आता है यहाँ पे ये मैंने इंडियन रूपी का एक कस्टम बना के रखा था जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो करेंसी में क्या होता है, अभी के हिसाब से आपको यहाँ पे twenty five hundred and twenty five एक करेंसी जो यूएस डॉलर में दिख रही है। फिर आपको यहाँ पे चाहिए कि मुझे कोई करेंसी है इसका इंडियन में चाहिए, तो आप क्या करोगे, वहाँ पे क्लिक करके कस्टम करेंसी करके आ गए तो यहाँ पे आपको इंडियन रूपी, ये नहीं होगा तो क्या करना है, यहाँ पे आके ऐसे लिखोगे इंडियन रूपी तो आपको मिल जाएगा, उसको अप्लाई कर देना। तो आप देखोगे यहाँ पे डॉलर की जगह इंडियन रुपीस आ गया। उस हिसाब से आप कोई भी आपकी जो करेंसी होती है उसको यूज़ कर सकते हो। कस्टम डेट एंड टाइम है, तो जैसे क्लिक करोगे आपको जैसे डेट एंड टाइम चाहिए उसके हिसाब से आप यहाँ पे सिलेक्ट करके अप्लाई कर सकते हो। फिर आता है यहाँ पे नेक्स्ट जो है हमारा कस्टम नंबर फॉर्मेट है। तो नंबर फॉर्मेट क्या रहता है कि यहाँ पे ये जो एक तो नॉर्मल रहता है ज़ीरो, उसके बाद दो डेसिमल होता है, या फिर आपके जो थाउजेंड नंबर है, यहाँ पे एग्जांपल भी दिया है, आप देख सकते हो। एक कॉमा चाहिए, क्योंकि इंडिया में क्या करते हैं हम लोग यहाँ पे टू डेसिमल के, यानी अगर हमें एक लाख लिखना है तो one comma zero zero comma zero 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 ऐसे लिखते हैं। तो आपके हिसाब से आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हो आपको कौन सा फॉर्मेट चाहिए, परसेंटेज चाहिए या कोई भी अपने हिसाब से आप यहाँ पे कस्टम कर सकते हो। फिर यहाँ पे नेक्स्ट आता है हमारा डिफ़ॉल्ट फंड। डिफ़ॉल्ट रहता है हमारा एरियल, आप कोई भी फंड यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो, वो अपने आप यहाँ पे चेंज हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पे साइज़, ये जो फंड का साइज़ रहता है उसको आप यहाँ से बड़ा या छोटा कर सकते हो। फिर आते हैं यहाँ पे बोल्ड, यानी ये जो हमारा बोल्ड हो गया। फिर इटालिक, नंबर के ऊपर क्रॉस लाइन, ये कलर है टेक्स्ट का कलर यहाँ पे रेड कर दिया, यानी ये आपका फिगर में बताएगा कि हाँ हमने यहाँ पे 525 को हमने राइट ऑफ किया है, यानी स्क्रैच स्क्रैच किया हुआ है। ये आती है यहाँ पे बैकग्राउंड का, तो आप जहाँ पे हो जो सेल में वो यहाँ पे उसका बैकग्राउंड ले लेगा। फिर आता है यहाँ पे ये बॉर्डर्स है, यानी अभी आपको कोई यहाँ पे बॉर्डर नहीं दिख रहा है तो आप इस यहाँ से एक बॉर्डर भी कर सकते हो। कौन सा बॉर्डर चाहिए, सेंटर चाहिए, क्योंकि अगर आपको <clears throat> बाहरी बॉर्डर नहीं चाहिए तो आप ये ले सकते हो, सेंटर का ये लाइन है, हॉरिजॉन्टल ये लाइन है। और अगर जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो आप देखोगे खाली यहाँ से ही आपको लाइन मिलेगा, बाकी यहाँ पे नहीं मिलेगा। ये पूरा आपका यहाँ पे स्क्वायर बन के आ जाएगा। और आपको यहाँ पे थिकनेस भी चाहिए, बॉर्डर का लाइन क्या चाहिए, जैसे कलर यहाँ पे चाहिए आपको समझो रेड, तो यहाँ पे रेड हो जाएगा। लाइन की विथ विथ भी यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो इस हिसाब से। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे मर्ज। मर्ज में क्या होगा कि जैसे यहाँ पे हम ये दो है उसको हमें मर्ज करना है, तो यहाँ से करें ये ओके, तो वो अपने आप मर्ज कर जाएगा। सेकंड जो यहाँ पे वैल्यू रहेगा वो निकल जाएगा।
फिर यहाँ पे हमारा जो टेक्स्ट है उसका अलाइनमेंट है। अब ये अब यहाँ पे देख रहे हो आपका अलाइनमेंट कौन सा है, लेफ्ट साइड, तो उस हिसाब से आप यहाँ पे सेंटर या तो फिर राइट साइड कर सकते हो, जो भी आपको यहाँ पे। दूसरी ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, इसका अलाइनमेंट क्यों ज़रूरी है। ये जो है वो क्या रहता है, जैसे कि यहाँ पे मैं ये है, ये जो हमारा सेल है उसकी बार ये वैल्यू जा रही है, तो मैं क्या करूँगा उसको रैप कर दूँगा, एक ही सेल में मुझे आना चाहिए डेटा, तो वो यहाँ से आ जाएगा पूरा। इसके लिए ये यहाँ पे काम आता है। ये जो चीज़ है वो क्या है कि टेक्स्ट आपकी कहाँ से स्टार्ट हो रही है, जैसे ये साउथ है, यहाँ पे एंड से स्टार्ट हो रहा है, पर मुझे चाहिए ये टॉप में, तो आप यहाँ पे क्लिक करके टॉप करोगे तो साउथ यहाँ पे टॉप में आ जाएगा। सेंटर में करना है तो यहाँ से सेंटर में आ जाएगा। फिर हमारा यहाँ पे जो नेक्स्ट, इसको तो हमने देख लिया, ये क्या है, ओवरफ्लो है। ये लाइन यहाँ पे, पर मुझे चाहिए कि नहीं, ये जो लाइन है आगे जाएगा चलेगा, तो उसके लिए जैसे आप ये सिलेक्ट करोगे, यहाँ पे कुछ भी लिखोगे लाइन आगे जाता रहेगा। जो हमने यहाँ पे रैप किया उसके उल्टा है। <clears throat> फिर हमारा यहाँ पे आ, ये जो आ, आप देख रहे हो कि टेक्स्ट का रोटेशन, यानी ये साउथ यहाँ पे दिख रहा है तो मुझे यहाँ पे चाहिए नहीं, ये यहाँ से ऐसे, तो आप देखोगे कि साउथ का जो यहाँ पे रोटेशन हो चुका है उस हिसाब से आप अलग-अलग रोटेशन कर सकते हो, जिस साइड आपको जहाँ पे उसको यहाँ पे करना है इस हिसाब से। तो ये भी अच्छा है, अगर आप यहाँ पे आपका प्रेजेंटेशन बना रहे हो, ऐसे कुछ लिख रहे हो, तो काफ़ी वहाँ पे आपको इम्प्रेशन भी मिल सकता है वहाँ पे। फिर होता है यहाँ पे इंसर्ट लिंक, यानी अगर मुझे कोई भी सेल में कोई भी इंसर्ट लिंक करना है तो मैं यहाँ से वो इंसर्ट करके रख सकता हूँ यहाँ पे, और फिर वो यहाँ पे मुझे दिखेगा। नेक्स्ट आता है ऐड कमेंट, यानी अगर मैंने ये 525 यहाँ पे राइट ऑफ किया है तो यहाँ पे अगर मुझे कुछ भी कमेंट डालना है तो यहाँ पे आप लिख सकते हो पेड। तो जैसे ही कमेंट करोगे ये आपका यहाँ पे आपको एक येलो साइन आ जाएगा। तो किसी को अगर यहाँ पे देखना है ये क्या है इन्फॉर्मेशन, जैसे यहाँ पे होवर करोगे आपका कर्सर आपको दिखेगा हाँ ये क्या था, किसने डाला था यहाँ पे कमेंट। और जो नेक्स्ट चीज़ है हमारी यहाँ पे आप देख सकते हो चार्ट का, ये इंसर्ट चार्ट का रहता है। इसमें दो तरीके से होता है, हम इसको डिटेल में आगे आने वाले वीडियो में देखेंगे कि हमें यहाँ पे चार्ट कैसे ऐड कर सकते हैं। कोई भी चीज़ जो नंबर के हिसाब से या तो नाम के हिसाब से होती है, हम उसके हिसाब से यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। एक्स एक्सिस और वाई के हिसाब से सीरीज़ बना के, सीरीज़ में हम नाम भी ऐड कर सकते हैं और डिफरेंट डिफरेंट अगर आपको कॉलम कौन से चार्ट चाहिए वो आपको यहाँ पे इजीली मिल जाएगा। तो उस हिसाब से आप अपना यहाँ पे चार्ट बना सकते हो। वो हम आगे आने वीडियो में एक पूरा एक वीडियो बनाएंगे चार्ट के ऊपर कि हमें कैसे उसको यहाँ पे ड्रॉ करना है अपने शीट में।
फिर आपको नेक्स्ट मिलेगा यहाँ पे वो जो है फ़िल्टर। फ़िल्टर आपको कब काम आता है, यहाँ पे इस जगह पे अगर आपने यहाँ पे फ़िल्टर सेट कर दिया है तो आपको यहाँ पे फ़िल्टर मिल जाएगा। तो आप नाम के हिसाब से भी ढूंढ सकोगे, या तो फिर आपका जैसे यहाँ पे कोई भी है कि मुझे मैंगो ही चाहिए यहाँ पे डिटेल, तो आप मैंगो रखोगे खाली और ओके करोगे तो आपको यहाँ पे खाली मैंगो का डिटेल आ जाएगा। तो ये आपको मिल जाएगा आपके फ़िल्टर के हिसाब से, तो आप कोई भी फ़िल्टर कर सकते हो। फिर आता है यहाँ पे फंक्शन। यहाँ पे काफ़ी सारा फंक्शन है। अब हम जो वीडियो बना रहे हैं मैं उसको मैं तीन चार तीन चार कमांड करके यूज़ कर रहा हूँ और वो मैं आपको यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा हो सकेगा इतना कवर करके आपको बताऊँगा। आपके लिए जो यहाँ पे हो सकता है द बेस्ट, एक तो हो सकता है एक फाइनेंशियल टूल्स, फिर आता है यहाँ पे एक इंजीनियरिंग का टूल्स, और आ सकता फिर है यहाँ पे एक लॉजिकल। लॉजिकल काफ़ी यूज़ करते हैं लोग, इफ़ आ गया, इफ़ एरर है, फिर यहाँ पे इफ़ स्विच ट्रू, ये सब काफ़ी काम आते हैं। अगर आप यहाँ पे कोई भी डेटा को कंपैरिजन करते हो तब ये आपको काफ़ी काम आएंगे। तो इसको हम धीरे धीरे कवर करेंगे, तब तक हम देखेंगे कि हमें और क्या यहाँ पे सीखना है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आज का ये जो menu bar का एक्सप्लेनेशन आपको पसंद आया होगा। दोस्तों पसंद आया तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो में। Take care, bye bye.